Hello friends, welcome back to my channel Vandana's boutique. आज मैं आप लोगों के साथ में डीप नेक ब्लाउज की कटिंग शेयर करने वाली हूँ। तो फ्रेंड्स, जब डीप नेक ब्लाउज बनाते हैं तो इसमें शोल्डर उतरने के बहुत ज़्यादा चांस रहते हैं। तो डीप नेक में किन कारणों से शोल्डर उतरता है वो मैं कटिंग के साथ साथ मैं आप लोगों को बताती रहूँगी और उसका क्या सॉल्यूशन है ये भी आपके साथ शेयर करूँगी। इसके लिए फ्रेंड्स वीडियो को बिना स्किप करे एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए और अगर फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। मेजरमेंट आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर अभी हम बैक पार्ट की कटिंग कर रहे हैं। तो अस्तर को मैंने यहाँ पे अच्छे से आयन कर लिया है और उसे फोल्ड करके रख लिया है। बंद वाली साइड मेरी साइड में है और नीचे की साइड में देखिए थोड़ा सा क्रॉस फैब्रिक है, तो मैं 1 इंच का फैब्रिक छोड़ दूंगी। उसके बाद एक लाइन ड्रॉ कर लूँगी। ब्लाउज की लेंथ के लिए मार्क करेंगे। 14 इंच की लेंथ है, उसमें हमें 1 इंच ऐड कर लेना है। 15 इंच में हम यहाँ पे मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पर भी हमें सेम मार्किंग करना है, तो दो जगह हम सेम मार्किंग करेंगे तो हमारी शोल्डर की लाइन बराबर तरीके से स्ट्रेट आएगी। अब हम आर्मोल डाउन करेंगे। आर्मोल डाउन करने के लिए हमें फॉर्मूले का यूज करना है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप लोगों का आर्मोल का मेजरमेंट परफेक्ट तरीके से लगेगा। तो 32.5 की चेस्ट है, उसे हमें 6 से डिवाइड करना है। 6 से डिवाइड करने के बाद आता है 5.4, उसमें हमें 1 इंच ऐड कर लेना है। 6.4 में हम मार्किंग कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, शोल्डर उतरने का पहला कारण तो यहीं पे आता है। आर्मोल कम डाउन करने से शोल्डर टाइट होता है, जिसके कारण हमारे शोल्डर उतरने लगते हैं। आर्मोल कम डाउन रहेगा, उसकी गोलाई कम रहेगी, तो प्रॉपर तरीके से ब्लाउज का शोल्डर कंधे में बैठेगा नहीं, इसका खिंचाव नीचे की साइड में ही ज़्यादातर रहेगा। तो इसके लिए भी हमारे शोल्डर उतरते हैं। तो इसका एक ही उपाय है, हमें सही तरीके से आर्मोल का मेजरमेंट लेना है और ब्लाउज में मार्किंग करने के टाइम पे आर्मोल के फॉर्मूले का ही यूज करना है। अब हम आगे की मार्किंग करते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं बीच बीच में आप लोगों को बताते रहूँगी, जहाँ पर प्रॉब्लम आती है उस चीज़ को लेके मैं यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगाऊंगी, तो आप लोगों को थोड़ा सा क्लियर समझ में आएगा। अब हमें कमर के लिए मार्क करना है। तो यहाँ पर भी एक कारण है जिसकी वजह से हमारा शोल्डर लूज होता है। कमर लूज रहने के कारण शोल्डर टाइट नहीं बैठता है, जिसके कारण शोल्डर उतर सकते हैं। कमर के लिए मार्किंग करेंगे। 26 इंच की कमर है, उसका 1/4 करेंगे, 6.5 इंच में मार्किंग करेंगे। 1 इंच बैक डार्ट के लिए लेंगे और 1.5 इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेंगे। तो ब्लाउज का मेजरमेंट लूज ना हो, इसके लिए हमें कमर का मेजरमेंट लेने के टाइम पे हमें टाइट तरीके से कमर का मेजरमेंट लेना है, जिससे कि हमारा ब्लाउज लूज नहीं होगा। तो यहाँ पर भी हमारे शोल्डर गिरने की समस्या ख़त्म हो जाती है। अब हम करेंगे चेस्ट के लिए मार्किंग।
31 इंच की हमारी अपर चेस्ट है, इसका हमें 1/4 करना है। 1/4 करके 7.75 इंच में हम यहाँ पे मार्क कर लेंगे। अब हमें चेस्ट में से माइनस करना है। जो हमने अपर चेस्ट का 1/4 के लिए मार्किंग किया था उसमें से हमें हाफ इंच माइनस करना है। तो यहाँ पर मैंने हाफ इंच क्यों माइनस किया, 11 इंच का नेक डीप है हमारा, और जो हमें कमर की पट्टी रेडी रखनी है वो हमें 3 इंच की ही रेडी रखनी है। तो 14 इंच का टोटल लेंथ था, नीचे की पट्टी हमारी 3 इंच की होगी और हम उसमें से बचा कितना, 11 इंच। तो 11 इंच का नेक डीप हमारा आएगा। इसके लिए हमने यहाँ पर से हाफ इंच माइनस किया। अगर हम हाफ इंच माइनस नहीं करेंगे तो आप साइड में स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। बैक साइड से आप देख सकते हैं नेक पूरा फैल रहा है, अंडर आर्म के नीचे भी चेस्ट के यहाँ पे काफ़ी लूज है। तो यहाँ पर डीप और ब्रॉड नेक होने की वजह से चेस्ट में से माइनस नहीं किया है, इसके लिए ये पूरा बाहर की साइड फैल रहा है। तो इस तरीके से आपके शोल्डर फैले नहीं और चेस्ट का मेजरमेंट सही रहे, इसका एक ही उपाय है। सबसे पहले तो आप अपर चेस्ट का मेजरमेंट के हिसाब से ही मार्किंग कीजिए, उसी के हिसाब से हमें बैक पार्ट की मार्किंग करनी है और कटिंग करनी है। दूसरा, हमें 1/4 में से माइनस करना है हाफ इंच। अगर आप बिना 1/4 निकाले पहले ही माइनस करना चाहते हैं तो हमारा जो अपर चेस्ट का मेजरमेंट है उसमें से पहले 2 इंच माइनस कर दीजिए, उसका फिर 1/4 निकाल के मार्किंग करना है। तो उसके बाद फिर हमें माइनस नहीं करना है। तो एक ही बार आपको माइनस करना है, या तो आप 1/4 निकाल के माइनस कीजिए जैसे मैंने अभी किया है, या पहले ही अपर चेस्ट के पूरे मेजरमेंट में से 2 इंच माइनस करके फिर 1/4 का मार्किंग करना है। तो यहाँ पर आपकी चेस्ट की प्रॉब्लम सॉल्व हो गई है। अब हमें शोल्डर के लिए मार्किंग करना है। 14.5 की शोल्डर है, उसका हमें हाफ करना है। 7.25 इंच में यहाँ पे मार्क करेंगे। तो अब हमारा जो नेक डीप है उसके हिसाब से हम यहाँ पे 2.25 इंच माइनस कर लेंगे। तो यहाँ पे अभी कितना नेक हो गया हमारा, 5 इंच। तो इसे हम नीचे भी सेम 5 इंच में मार्क करके एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। चौथा कारण हमारा आता है, अगर हम फुल शोल्डर में से डीप नेक के हिसाब से शोल्डर माइनस नहीं करेंगे तो भी हमारे शोल्डर उतरने के चांस रहते हैं। तो यहाँ पर मैंने नेक विड्थ के लिए मार्किंग किया है, 2 इंच में मैंने नेक की विड्थ लगाई है। अब हमें शोल्डर स्लोप करना है हाफ इंच। नेक विड्थ के लिए जो हमने मार्किंग किया था वहाँ से हम नीचे की साइड में शोल्डर स्लोप की लाइन ड्रॉ कर लेंगे। रेडी शोल्डर पट्टी हमें जो रखनी है वो 2 इंच की हमारी यहाँ पे रेडी आनी चाहिए। तो इसके हिसाब से मैंने साइड का मार्जिन भी उसमें ऐड कर लिया है।
अब हम आर्मोल को शेप लगा लेंगे। तो यहाँ पर मैं फ्रेंच कर्व लूँगी, फ्रेंच कर्व की हेल्प से आर्मोल का शेप लगा लूँगी। तो इस तरीके से शेप लग गया है। अब यहाँ से हमें नीचे की साइड में 0.25 इंच मार्क करना है, ये हमारी कटिंग में निकल जाएगा। अगर हम इसे डाउन नहीं करते हैं तो जब हम स्लीव्स अटैच करते हैं तो उसके बाद अंडर आर्म के वहाँ पे बहुत ज़्यादा कपड़ा इकट्ठा हो जाता है। अब हमें आर्मोल को चेक करना है, हमारा आर्मोल का मेजरमेंट बराबर आया है या नहीं आया है। तो 15.5 का आर्मोल था, उसका हाफ रेडी आना चाहिए 7.75 इंच। तो यहाँ पर परफेक्ट तरीके से हमारा 7.75 इंच रेडी आ गया है। ये ब्लाउज का मेजरमेंट था। बॉडी के मेजरमेंट में 0.25 इंच से हाफ इंच तक लूजिंग दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर भी एक कारण है शोल्डर उतरने का। जब हम आर्मोल को शेप लगाते हैं तो जब बैक का आर्मोल शेप लगता है तो हमें बाहर की साइड में बहुत ज़्यादा शेप नहीं देना है। शेप बाहर की साइड जाने से हमारे अंडर आर्म के यहाँ पे भी रिंकल्स आते हैं और आर्मोल छोटा होने का भी उसमें चांस रहता है, जिसकी वजह से फिर उसका खिंचाव हाथ की तरफ को रहता है। तो उससे पता चलता है कि शोल्डर नीचे की साइड में उतर रहा है। अब हम आगे की मार्किंग कंप्लीट करते हैं। तो यहाँ पर हमारा नेक डीप है 11 इंच, तो नीचे मैंने 3 इंच में मार्क करके रखा है, नीचे का मार्जिन नहीं लिया था, मैं हाफ इंच नीचे का मार्जिन भी ऐड कर लूँगी। नीचे से हमें नेक की विड्थ रखनी है 3 इंच की, तो इन्हें बहुत ज़्यादा ब्रॉड नहीं करना है, इसके लिए 3 इंच में रख रही हूँ। तो अब यहाँ पे हमारे नेक का डीप हो गया 11 इंच। तो यहाँ पर मैंने एक स्क्वायर शेप का बॉक्स बना लिया है। अब यहाँ पे हमें राउंड शेप देना है, तो इस तरीके से हम शेप लगा लेंगे। ऊपर की साइड में हमें लाइन में ही मिला देना है, बाहर की साइड में हमें ज़्यादा ब्रॉड नहीं करना है। नेक ऑलरेडी डीप है तो ये पहनने के बाद अपने आप फैल जाएगा। अब हमने जो शोल्डर स्लोप करके रखा है, शोल्डर स्लोप करने की वजह से नेक की साइड में हल्का सा उठ जाता है, तो इसकी वजह से भी कभी-कभी नेक में उठा हुआ जैसा गला दिखता है। इसके लिए आप लोगों को उसे स्ट्रेट करना है। जो हमने हाफ इंच शोल्डर स्लोप किया था उसी लाइन को हमें स्ट्रेट कर देना है। तो यहाँ पर देखिए जितना किया था उसे भी हम नीचे की साइड करेंगे और कट कर लेना है। इससे हम कट कर लेंगे तो नेक में हमारा जो हल्का सा ऊपर की साइड उठ जाता है फैब्रिक, वो उठेगा नहीं। अब यहाँ पर किसी को नेक इससे थोड़ा कम डीप रखना पड़ेगा। अगर आपको 10 इंच का रखना है या 10.5 इंच का रखना है तो भी आप शोल्डर में से 2 इंच तक माइनस ज़रूर कीजिए। नेक की विड्थ आपको 2.25 इंच तक ही रखना है, उससे ज़्यादा ब्रॉड नहीं करना है।
कई लोगों का शोल्डर इसके बाद भी लूज रह जाता है, तो आपको फ्रंट के नेक में क्या करना है मैं यहाँ पे आप लोगों को क्लियर कर रही हूँ, क्योंकि ये डीप नेक है, आपको बैक का डीप रहेगा तभी आपको फ्रंट में ये चीज़ करनी है। तो ये देखिए मैंने हल्की सी लाइन ड्रॉ करी, जो हमने ऊपर का स्ट्रेट कर दिया था, उसके बाद आपको फ्रंट वाले पार्ट में 0.25 इंच और माइनस कर देना है। इससे नेक हमारा फैलेगा नहीं और जो शोल्डर के यहाँ पे भी टाइट पकड़ के बैठेगा। ये चीज़ आपको तभी करनी है जब बैक में 10 इंच से ऊपर का नेक डीप हो, तभी ये चीज़ आपको करना है। एक बार मैं मेजर टेप में भी आप लोगों को क्लियर कर देती हूँ। तो यहाँ पर से देखिए मैंने स्टार्टिंग का बंद कर दिया है। जो यहाँ पर दो लाइन आ रही है उसको हम 0.25 इंच बोलेंगे। जो इसमें एक एक लाइन बनी है इनको सूत बोला जाता है। तो 0.25 इंच, अगर कई लोग दुबले पतले ज़्यादा हैं तो अगर उनको लगता है तो आप 3 सूत का मार्जिन भी माइनस कर सकते हैं, इससे ज़्यादा मत कीजिए। I hope कि ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। तो काफ़ी मैंने एक्सप्लेन कर दिया है, बहुत सारे मैंने आप लोगों को यहाँ पे शोल्डर उतरने के कारण बता दिए हैं, क्या क्या कारण होते हैं, मैंने एक एक चीज़ लेके आप लोगों को समझा दिया है। अब हम बैक पार्ट की कटिंग कर लेंगे। इसके आगे की वीडियो मैं अभी आप लोगों को नहीं दिखा पाऊंगी, क्योंकि मुझे इसमें केवल आप लोगों के शोल्डर्स के डाउट दूर करने थे, डीप गले में कैसे शोल्डर उतरने के चांस रहते हैं। तो आप यहाँ पर ब्लाउज का डिज़ाइन देख सकते हैं। I hope आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। अगर फर्स्ट टाइम मेरी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करके मेरे चैनल को सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thanks for watching.